हेलो एवरीवन, मैं Vartika स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। तो ये DSSSB prt की जो मैं pedagogy करवा रही हूँ उसकी ये थर्ड यूनिट है, ठीक है। अब थर्ड यूनिट कैसे है, कोर्स 501 block 1 एंड ये थर्ड यूनिट रहेगी। जिनको अभी तक नहीं पता उन्हें बता दूँ कि DSSSB में मैक्सिमम क्वेश्चन जो आपके आते हैं वो NIOS की जो बुक्स हैं उनसे आते हैं। तो या तो आप बुक पढ़ लीजिए या तो मेरी summary देख लीजिए। मैं अब summary देने की कोशिश कर रही हूँ। तो बस इतनी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों को जो इसकी तैयारी कर रहे हैं, और रिकमेंड करिएगा चैनल को। और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक करिएगा, कमेंट भी करिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है education as a fundamental right, शिक्षा एक मौलिक अधिकार। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। क्यों? अच्छा, वीडियो सुन लीजिएगा, पीडीएफ बाद में पढ़िएगा, क्योंकि मैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट बता दूंगी जो कि इसमें हो सकता है मिसिंग हो, तो इसीलिए। और आरटीई पढ़ेंगे हम लोग, उसके अलावा हम लोग क्या पढ़ेंगे, जो अमेंडमेंट हुए हैं एजुकेशन से रिलेटेड वो पढ़ेंगे। तो इसीलिए यहाँ से फैक्ट वाले क्वेश्चन बहुत उठते हैं, तो इनको आपको एकदम याद करना है अच्छे से, और मैं कोशिश करूँगी कि इसी टाइम याद करा दूँ वीडियो देखते टाइम भी। तो और आप वन पॉइंट फाइव एक्स पे भी सुन सकते हैं ताकि आप समय को बचाएं, और मल्टीपल टाइम रिवाइज़ करिएगा। सीरियसली किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं तो रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है हमारा 2011 जनगणना भारत की साक्षरता दर क्या रही थी, यानी कि 2011 का जो सेंसस रहा था उसमें भारत का लिटरेसी रेट कितना रहा था, तो 74.04% है ये, ठीक है। केरल का कितना रहा था, क्योंकि सबसे ज़्यादा केरल में ही लिटरेसी रेट है, तो 93.9%, एंड बिहार का रहा है 63.8%, जो कि सबसे कम है भारत में, ठीक है। यूनाइटेड नेशन ने ह्यूमन राइट्स की घोषणा कब की थी, यानी कि जो मानव अधिकार की घोषणा 1948 में की है, ठीक है। और बाल अधिकार की घोषणा कब की है, 1959 में की है। अब जल्दी से आप कमेंट करके बताइएगा कि ह्यूमन राइट्स डे कब मनाया जाता है, ठीक है। दिसंबर में मनाया जाता है, कौन सी डेट को मनाया जाता है, अगर आपको पता है तो कमेंट करिएगा, नहीं पता है तो सर्च करके कमेंट करिएगा। UEE universalisation of elementary education, यानी कि इसको हिंदी में कहते हैं प्रारंभिक शिक्षा का सार्वत्रिकीकरण या सार्वभौमिकरण, ठीक है। इसका मतलब होता क्या है, पहले एलिमेंट्री एजुकेशन का मतलब समझते हैं। इसका मतलब होता है 6 से 14 वर्ष के बच्चे और उनकी शिक्षा कितनी, क्लास फर्स्ट से क्लास 8 तक की शिक्षा, ठीक है, इसको एलिमेंट्री एजुकेशन बोला जाता है। तो यूनिवर्सलाइजेशन का यहाँ क्या मतलब होता है, इसका मतलब ये होता है कि, कि प्रत्येक बच्चे को शिक्षा दी जाए। प्रत्येक बच्चे का मतलब किसी भी जन, किसी भी धर्म, जाति, वर्ग, मतलब ज-, किसी भी जेंडर का बच्चा हो उसको बराबर समान रूप से शिक्षा दी जाए, ये होता है यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन। अब पढ़ते हैं आर्टिकल 45। अब इसको लेकर के बहुत डाउट रहता है कि आर्टिकल 45 और आर्टिकल 21 ए में क्या डिफरेंस है, तो वो मैं बता दे रही हूँ। एक्चुअली होता क्या है कि देखिए मैंने यहाँ लिखा भी है बाद में, अब बाद में का मतलब है यहाँ रुक जाइएगा क्योंकि मैं अभी आगे एक्सप्लेन करूँगी इसको। तो आर्टिकल 45 किस में आता है, पहली बात तो डीपीएसपी में आता है। डीपीएसपी का भी फुल फॉर्म आप लोग कमेंट करिएगा, अगर नहीं आता है तो मैं, अ, पूछ लीजिएगा, मैं बता दूंगी। अदरवाइज कॉन्स्टिट्यूशन जब पढ़-, पढ़ेंगे ना हम लोग, पॉलिटी भी पढ़ेंगे, तो उस टाइम पे कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे क्या होते हैं, पार्ट्स होते हैं। तो पार्ट में हमारा जो फोर्थ पार्ट है ना, फोर्थ पार्ट में डीपीएसपी आता है। अब डीपीएसपी में आर्टिकल 45 में ये कहा गया था, जब संविधान बना था तो उस टाइम ये कहा गया था कि 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं उनको फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देने की बात राज्य के हक में डाल दी गई, ठीक है। अब कि राज्य करेगा। अब इसमें डीपीएसपी क्या होता है, डीपीएसपी को आप चैलेंज नहीं कर सकते हो कोर्ट में, क्योंकि ये मौलिक अधिकार तो है नहीं। तो जब चैलेंज नहीं कर सकते हो तो कुछ राज्य दे भी पा रहे थे, कुछ राज्य नहीं भी दे पा रहे थे, इसीलिए तो बाद में इसको मौलिक अधिकार में डाल दिया गया ना, फंडामेंटल राइट में। ये जो बात है ना फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन वाली, ये फंडामेंटल राइट में डाल दी गई और फिर एक्ट बना दिया गया, जो कि हम लोग आरटीई पढ़ेंगे अभी। अब यहाँ पे है यूईई की असफलता के कारण क्या प्रॉब्लम रही, क्या प्रॉब्लम फेस करता है यूईई, तो ये हम लोगों को पता ही है, इसलिए मैंने शॉर्टकट में लिख दिया। पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होने की वजह से दिक्कत होती है, गरीबी की वजह से दिक्कत होती है, कृषि आधारित अर्थव्यवस्था यानी कि हमारे यहाँ एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी है, क्योंकि होता क्या है, जैसे अगर किसी घर में बहुत सारी खेती है तो क्या करेंगे, अपने बच्चे को खेती बाड़ी में लगा देते हैं, इसकी वजह से भी एजुकेशन में वो पीछे रह जाते हैं। कम्युनिकेशन गैप हो जाता है और बेरोजगारी की समस्या हो जाती है, ड्रॉप आउट स्कूल, स्कूल छोड़ देते हैं बीच में, जेंडर बायस, लड़के लड़कियों को शिक्षा नहीं दी जाती है, लैक ऑफ स्टेबिलिटी, स्थायित्व का अभाव रहता है। तो इस तरीके से कुछ असफलता के कारण होते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज़, अच्छे से समझिएगा। यहाँ पे आर्टिकल 45 को फिर से मैं एक्सप्लेन करूँगी। 86 अमेंडमेंट 2002, ठीक है, हमारे संविधान में छियालीसवां संविधान संशोधन हुआ, कब हुआ था? 2002 में। एक तो ये पॉइंट हो गया। इसमें हमारे संविधान में तीन चेंजेस किए गए, तीन मेजर चेंजेस किए गए। अब तीन चेंजेस कौन-कौन से हैं? एक तो है आर्टिकल 21 ए जोड़ा गया, 21 ए जोड़ा गया। अब 21 किस में आता है? भाग तीन में। हमारे यहाँ जो संविधान है उसके पार्ट थर्ड में क्या है? फंडामेंटल राइट है, फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकार है। मौलिक अधिकार में आर्टिकल है, ठीक है, मौलिक अधिकार में 12 से 35 तक के आर्टिकल सारे आते हैं। उसी में जो आर्टिकल 21 था ना, उसमें 21 ए में ये बात जोड़ दी गई कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन क्या है, उनका मौलिक अधिकार है। अब मौलिक अधिकार बन गया, इसका मतलब अगर किसी बच्चे को ये चीज़ नहीं मिलती है तो वो सीधे कोर्ट में जाके चैलेंज कर सकता है। इसीलिए मौलिक अधिकार बना दिया गया कि ताकि इसमें किसी बच्चे के साथ भेदभाव ना हो सके या फिर इस चीज़ से वंचित ना रखा जा सके। तो फिर आर्टिकल 45 में क्या हुआ, क्योंकि आर्टिकल 45 में ये बात थी पहले, तो आर्टिकल 45 खाली नहीं रहा, उसमें एक और चीज़ डाल दी गई इसी संविधान संशोधन के तहत कि 6 वर्ष से जो नीचे बच्चे होंगे, 6 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे होंगे, उनके लिए ई सी सी ई यानी कि early childhood care and education की व्यवस्था राज्य करेगा। अच्छा, अब राज्य करेगा तो राज्य सक्षम है तो कर लेगा, नहीं सक्षम है तो नहीं करेगा। तो ये बात हो गई आर्टिकल 45 में, क्योंकि इसको चैलेंज तो नहीं किया जा सकता। देन है आर्टिकल 51 ए। अब 51 ए को नहीं जोड़ा गया, ये ध्यान रखिएगा, मैंने यहाँ लिखा है संशोधन, यानी कि 51 ए में संशोधन किया गया, क्योंकि 51 ए ऑलरेडी पहले जुड़ा था, ठीक है। अब इसमें संशोधन ये किया गया कि पहले, पहली बात 51 ए में है क्या, 51 ए में हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, मौलिक कर्तव्य हैं, ठीक है। अब मौलिक कर्तव्य हैं तो मौलिक कर्तव्य पहले कितने थे, पहले 10 थे, लेकिन जब ये 86 वाला अमेंडमेंट हुआ तो इसके थ्रू एक जोड़ दिया गया जो हो गया 11। अब कौन सा हुआ देखते हैं, इसमें ये ड्यूटी जोड़ दी गई कि माता पिता या गार्जियन की ये ड्यूटी है, कर्तव्य है कि वो अपने बच्चे को जो 6 से 14 वर्ष के आयु का बच्चा है उसको शिक्षा के अवसर प्रदान करे, ठीक है, मतलब घर से निकाले तो भेजे तो स्कूल के लिए, तो ये सारी ड्यूटी हो गई इनकी, ठीक है। अब देखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ से भी फैक्ट वाले क्वेश्चन है। छत्रपति साहू जी महाराज जो थे, जिसे हम लोग क्या फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन की बात की गई, तो हमको लगता है कि यार अभी की गई 45 आर्टिकल में या फिर 86 अमेंडमेंट में, नहीं, इससे बहुत पहले इसकी बात हो चुकी है हमारे भारत में कि छत्रपति साहू जी महाराज जो कोल्हापुर महाराष्ट्र में थे, उन्होंने 1902 में ही, 1902 में ही अपने यहाँ 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन लागू किया था, ठीक है। तो 1902 में किया था। 1918 में वल्लभ भाई पटेल ने यूईई को अधिगम पारित कर, मतलब यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन को एक अधिगम पारित करके बॉम्बे के नगर परिषद में ये लागू कर दिया गया था, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन। तो वल्लभ भाई पटेल ने अपनी जगह, मतलब अपने अपने एरिया में इन्होंने किया है, इन्होंने बॉम्बे में किया था, कब किया था, 1918 में किया था, ठीक है। महात्मा गांधी ने भी इसकी बात की थी, जो कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया भी था। 1937 में वर्धा जो योजना थी उसमें ये बात कही थी उन्होंने। अब आता है यूनाइटेड नेशन, तो अभी मैंने बताया था यूनाइटेड नेशन ने जो बच्चों के अधिकार, जो चाइल्ड राइट है, उसकी घोषणा 1959 में की है, ठीक है। अब भारत ने इसी के आधार पे 1974 में बच्चों पे एक राष्ट्रीय नीति बनाई थी, यानी कि नेशनल पॉलिसी बनाई थी। नेशनल पॉलिसी ऑन चाइल्ड कब बना, बनी है, कब अपनाई गई, 1974 में, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट डेट है। अब बच्चों के अधिकार के बारे में पढ़ते हैं, जो यूनाइटेड नेशन में कौन-कौन से अधिकार की बात की गई है। इसको मैंने बहुत शॉर्टकट में कम जगह में लिखने की कोशिश की है ताकि आ, मतलब बहुत ज़्यादा हो जाता है ना कंटेंट तो बोर होने लगते हैं, इसीलिए यूनाइटेड नेशन के अनुसार जीवित रहने का अधिकार है बच्चे को, स्वास्थ्य एवं देखभाल का अधिकार है, राष्ट्रीयता पाने का यानी कि नेशनैलिटी पाने का अधिकार है, न्यूट्रिशन का अधिकार है, एजुकेशन का अधिकार है, शोषण से सुरक्षा यानी कि एक्सप्लॉयटेशन से बचाव किया जा सके इसका अधिकार है, एक्सप्रेशन का अधिकार है, अपनी बातें व्यक्त कर सके, निगलेक्ट मतलब उसकी उपेक्षा ना की जाए, ठीक है, उपेक्षा से बचाव प्रोटेक्शन हो उसका अधिकार है, माता पिता के साथ रहने का अधिकार है एंड सूचना का अधिकार है। तो ये होगा यूनाइटेड नेशन के अधिकार जो उन्होंने बच्चों को दिए हैं। अब आता है, अब राइट टू एजुकेशन पढ़ते हैं हम लोग, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, 2009। अब इसके लिए मैं क्या करती हूँ, मैं आपको ये बता दे रही हूँ कि इससे पहले मैंने आरटी के ऊपर एकदम डिटेल वीडियो बनाई थी, जो kvs वाली बनाई थी।
वो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। अगर आप बहुत अच्छा मतलब बहुत अच्छे से इसको कंप्लीट करना चाहते हैं तो उसमें पूरे पूरे आर्टिकल पड़े हुए हैं कि सेवन चैप्टर हैं, इतने आर्टिकल हैं, तो उनको पूरे अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अदरवाइज़ इस बुक में इस बुक में आर्टिकल्स का वर्णन नहीं है, लेकिन हाँ जो पॉइंट है उनको मैंने यहाँ लिख दिया है, ठीक है। लेकिन वहाँ वो देखेंगे ना तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। वो भी तीस मिनट की वीडियो है, टू एक्स स्पीड पे या one point five x speed पे देखेंगे तो अच्छा रहेगा। अदरवाइज़ यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो एजुकेशन जो शिक्षा का अधिकार है ना, इसको लागू किया गया एक अप्रैल 2010 को, तो लागू किया गया, लेकिन इससे पहले संसद में कम पारित हुआ था। तो 26 अगस्त 2009 को हमारे प्रेसिडेंट ने इस पर साइन कर दिया था। तो 26 अगस्त 2009 को प्रेसिडेंट ने साइन कर दिया था और पूरे देश में लागू हुआ है एक अप्रैल 2010 को। उस टाइम जम्मू कश्मीर क्योंकि 370 धारा हटी नहीं थी तो जम्मू कश्मीर में ये लागू नहीं हुआ था। ट्रांसफ़र, अब यहाँ पे कुछ पॉइंट बताए गए हैं जो कि मैंने उस वीडियो में बनाए हैं, बताए हैं, लेकिन यहाँ पे जो लिखे थे वो मैंने इंक्लूड कर दिए हैं कि ट्रांसफ़र प्राप्त करने का अधिकार है बच्चे को, कि अगर बच्चे को आप रोक नहीं सकते हो कि टीसी देने से, कि अगर टीसी मतलब होता नहीं, अगर हेडमास्टर टीसी देने से मना करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। एज प्रूफ के लिए एडमिशन से नहीं रोक सकते हो, एडमिशन डेट निकल गई है फिर भी आपको एडमिशन लेना है, मतलब कोई आप ये नहीं कह सकते हो, कोई रीज़न नहीं दे सकते हो कि इस वजह से हम बच्चे को एडमिशन से रोकेंगे। बच्चे के एज के अकॉर्डिंग एडमिशन देंगे, मतलब एज के अकॉर्डिंग अगर मान लीजिए बच्चा टेन दस साल का हो गया अभी तक उसने एडमिशन लिया ही नहीं था, तो ये नहीं है कि उसको क्लास फर्स्ट में डालेंगे, उसको अपनी एज के अकॉर्डिंग उस क्लास में डालेंगे और बाद में स्पेशल ट्रेनिंग होती है जो कि अभी आगे मैंने लिखा भी है, स्पेशल ट्रेनिंग के थ्रू उसको तैयार कर दिया जाएगा उस क्लास के लिए। नो डिटेंशन पॉलिसी, एक ही क्लास में बच्चे को रोका नहीं जाएगा। हालांकि इसमें अब संशोधन हो चुका है, तो 2019 में संशोधन हुआ था जिसमें कहा गया है कि अगर बच्चा मतलब वीक बहुत ज़्यादा है तब उसको रोक सकते हो, अदरवाइज नो डिटेंशन का मतलब होता है कि एक ही क्लास में, अवरोधन इसको हिंदी में कहते हैं, कि एक ही क्लास में बच्चे को बार बार रोका नहीं जाएगा। No physical and mental punishment तो बहुत अच्छे से पता है कि मारना डांटना होता नहीं है। Role of role and responsibilities of teacher, teacher की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, ये रेगुलरिटी होती है, पंक्चुअलिटी होती है, टाइम से करिकुलम को पूर्ण कराना, बच्चे को, बच्चे की नीड को समझना, क्या बच्चा चाह रहा है, ठीक है, बच्चे मतलब बच्चे की नीड को समझना, सेम टाइम पे बच्चे को आ, इसके अंदर क्रिएटिविटी को बढ़ाना, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं ना। अभिभावकों को अभि अभिप्रेरित करना, यानी कि गार्जियन को इनकरेज करना, आरटी के पालन में जो ऑफिसर होते हैं, अथॉरिटी होती है, उनके साथ समन्वय स्थापित करना, यानी कि कोऑर्डिनेट करना, एक मेंटर के रूप में कार्य करना और सामाजिक परिवर्तन के एजेंट के रूप में, क्योंकि सोशल जो चेंजेस होती हैं, सोशल रिफॉर्म होते हैं, उसके एक एजेंट के रूप में एक अध्यापक कार्य करता है। अब आरटीई को बहुत अच्छे से यहाँ पढ़ते हैं कि आरटीई दो हज़ार नौ, राइट टू एजुकेशन दो हज़ार नौ, यहाँ पे अच्छा, इस एक्ट का खैर मैं यहाँ पे इसलिए नहीं बता रही हूँ कि उस वीडियो में है, तो उस वीडियो को बहुत अच्छे से सुन लीजिएगा अगर आप सच में चाहते हैं कि ये टॉपिक बहुत अच्छे से तैयार हो जाए। तो प्रारंभिक भाग जो है उसमें क्या कहा गया था, उसमें देखिए दो पॉइंट हम, मुझे एकदम नए लगे जो कि उस वीडियो में नहीं थे, तो मैंने यहाँ डाल दिए। पीपल कम क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड, ठीक है, यानी कि विद्यार्थी संचयी रिकॉर्ड क्या होता है, तो विद्यार्थी संचयी रिकॉर्ड टीचर तैयार करते हैं, बच्चे का तैयार करते हैं। सी सी ई, सी सी ई मतलब कॉन्टिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, सतत एंड व्यापक मूल्यांकन पर आधारित बच्चे का प्रोग्रेस का रिकॉर्ड। क्लियर। तो यहाँ पे सीसी क्या हो जाता है कि बच्चे की प्रोग्रेस का सीसी के आधार पर बच्चे की प्रोग्रेस का रिकॉर्ड रखा जाता है, इसी को बोलते हैं विद्यार्थी संचयी रिकॉर्ड। स्कूल मैपिंग क्या होता है, स्कूल मैपिंग का मतलब होता है कि ऐसी प्लानिंग करना, स्कूल की लोकेशन को ऐसा प्लानिंग करना कि स्कूल की लोकेशन ऐसी जगह हो जहाँ पे कोई भी सोशल बैरियर ना हो और जो भौगोलिक दूरी है, बहुत दूरी है, उसको कम किया जा सके, ज्योग्राफिकल डिस्टेंस को कम किया जा सके, ठीक है। नेक्स्ट है फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन। इसमें कहा गया है कि लेट स्कूल लेट एडमिशन होने पर स्पेशल ट्रेनिंग दी जाएगी, जो कि मैंने बताया। अब वो स्पेशल ट्रेनिंग होगी कितने महीने की, वही चीज़ जो अगर मान लीजिए कोई दस साल का बच्चा है तो उसको क्लास फर्स्ट में नहीं डालेंगे, ठीक है, उसके एज के अकॉर्डिंग उसकी क्लास में डालेंगे, लेकिन उससे पहले उसकी स्पेशल ट्रेनिंग होगी और उसके लिए या तो नियुक्त किए जाएंगे अलग से अध्यापक या फिर जो वहाँ के टीचर होते हैं वही उसको उनको ट्रेन करेंगे। और इस ट्रेनिंग का जो पीरियड होगा, अवधि होगी, वो तीन महीने की मिनिमम होगी और मैक्सिमम दो साल की हो सकती है। तो मिनिमम और मैक्सिमम ये याद रखिएगा। अब आता है ड्यूटी ऑफ स्टेट, राज्य की क्या कर्तव्य होते हैं, तो एक से पाँच साल जो वन टू फिफ्थ के स्कूल होते हैं ना, ये स्कूल होना चाहिए था, वन टू फिफ्थ के स्कूल के लिए एक किलोमीटर की दूरी के दायरे में मतलब विद्यालय स्थापित किए जाएंगे और सिक्स टू एट्थ के लिए जो विद्यालय होंगे वो तीन किलोमीटर की दूरी में स्कूल स्थापित किए जाएंगे। स्पेशल नीड वाले चाइल्ड की पहचान करना भी इनका कर्तव्य हो जाता है और विद्या विद्यालय को अनुदान देना यानी कि ग्रांट देना, पैसे वैसे की जो ज़रूरत लगती है, सेम टाइम पे आ, मतलब टाइमली जांच करना कि मतलब आ, जो मिड डे मील है ये इन सब की जांच करना भी इनकी ड्यूटी हो जाती है। अब रिकॉर्डों का रख रखाव, जो रिकॉर्ड होते हैं उनका कैसे रख रखाव होता है, तो स्थानीय अधिकारी जो होते हैं वो जन्म से यानी कि लोकल अथॉरिटी जो होते हैं वो जन्म से चौदह वर्ष तक बच्चों का रिकॉर्ड रखेंगे, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर को, डीईओ को क्या बोला जाता है, आरटीई का कस्टोडियन बोला जाता है, यानी कि अभिरक्षक बोला जाता है, जो कि मतलब आरटीई ये देखता है कि आरटीई ढंग से लागू हो रहा है या नहीं हो रहा है। एसएमसी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एसएमसी उस वाली वीडियो में मिल जाएगा और यहाँ पे भी है, क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन फैक्ट वाले क्वेश्चन भी आते हैं ना, इसीलिए सेवन इसमें कहा जाता है कि स्कूल प्रबंधन समिति यानी कि school management committee, full form हुआ इसका। ये कौन से आर्टिकल में है उसी वीडियो में बताया मैंने आरटीई में। अब 75 मेंबर जो है, 75% इसमें जो मेंबर होते हैं, ये कमेटी होती है इसमें 75% मेंबर माता पिता या गार्जियन होते हैं, जिसमें से 50% महिलाओं का होना आवश्यक है, ठीक है।
अब ये एसएमसी करता क्या है? एसएमसी एक स्कूल डेवलपमेंट प्लान बनाता है, यानी कि स्कूल विकास योजना बनाता है फॉर नेक्स्ट थ्री ईयर, अगले तीन सालों के लिए, जो तीन सालों में उसको अप्लाई किया जाता है, ठीक है। गवर्नमेंट से मिलने वाले जो ग्रांट होते हैं उसको मॉनिटर करता है कि हाँ वो ढंग से जो रिसोर्सेज हैं उनका, उनके विकास में यूज़ हो रहा है या नहीं हो रहा है। Monitor the working of school, school की वर्किंग को मॉनिटर करता है कि ढंग से उस काम, स्कूल का काम चल रहा है कि नहीं चल रहा है। टीचर ये भी देखता है कि टीचर जनगणना और चुनाव के अलावा कोई और नॉन टीचिंग काम में तो नहीं लगे हुए हैं, तो ये काम भी एसएमसी का आ जाता है, ठीक है। मतलब टीचर को जनगणना और चुनाव में तो लगाया जा सकता है, लेकिन उसके अलावा कोई गैर शैक्षणिक कार्य में नहीं होना चाहिए। टीचर के लिए शिकायत सुविधा प्रक्रिया होगी, ठीक है। शिकायत सुविधा मतलब अगर ग्रेवियंस रिड्रेसल जो प्रोसेस होगा उसमें स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगी, राज्य, जिला और ब्लॉक स्तर पर स्कूल ट्रिब्यूनल का गठन करेगी। बहुत इंपॉर्टेंट है, स्कूल ट्रिब्यूनल का मतलब होता है स्कूल न्याय न्यायाधिकरण, ठीक है। इसका गठन करेगी कि अगर टीचर की कोई शिकायत है उसके लिए। पीपल टीचर रेशियो का ध्यान रखा जाएगा, यही एसएमसी ये सब देखेगी। अब आता है curriculum and completion of elementary education, पाठ्यक्रम और प्रारंभिक शिक्षा का समापन। इसमें कहा गया था कि जो स्टेट गवर्नमेंट होगी ना, state government S C R T, state government द्वारा एस सी आर टी को कहा जाएगा कि भैया आप क्या करो, टेक्स्ट बुक और करिकुलम तैयार करो, ठीक है। तो जो पाठ्यचर्या और जो टेक्स्ट बुक बनाती है वो एस सी आर टी बनाएगी। सेंट्रल लेवल पे आप एन सी आर टी पढ़ते हो, स्टेट लेवल पे एस सी आर टी होता है। एस सी आर टी की फुल फॉर्म है state council of educational research and training. और टीचर ट्रेनिंग का भी की जिम्मेदारी इसी के अंदर आ जाती है, क्योंकि टीचर ट्रेनिंग आपको पता होगा जो डाइट वगैरह में होती है, जो डीएलएड या बीएड किया जाता है, वो एससीईआरटी ही ऑर्गेनाइज कराता है। अब यहाँ पे प्रारंभिक शिक्षा पूरी होने के एक महीने के अंदर, ये ये जो रेड पेन से लिखा है इंपॉर्टेंट है कि अगर एलिमेंट्री एजुकेशन जब completion, after completion of elementary education एक महीने के अंदर सर्टिफिकेट जारी किए जाएंगे school block and district level पे, यानी कि बच्चे को सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा एक महीने, विद इन वन मंथ। ये सर्टिफिकेट बच्चे के संचयी रिकॉर्ड को दर्शाएगा। संचयी रिकॉर्ड मतलब वही जो मैंने अभी रिकॉर्ड बताया था ऊपर, कम्युलेटिव रिकॉर्ड था, उसमें ये दर्शाएगा कि बच्चे ने अभी तक कौन-कौन सी उपलब्धियाँ प्राप्त की है, सिर्फ ना सिर्फ एजुकेशन में बल्कि जो खेल कूद वाली जितनी भी उपलब्धियाँ होती हैं उनमें उनका वर्णन, उनकी प्रोग्रेस का इसमें वर्णन होता है। अब आता है बच्चों के अधिकारों की सुरक्षा, तो रेपा का फुल फॉर्म याद रखिएगा, right to education protection authority, full form हो गया। बच्चों के अधिकारों को दो भागों में बांटा गया है, पहला यहाँ पे right of empowerment and right of protection, ठीक है, दोनों नाम याद रखिएगा। अब दोनों हैं क्या, देखिए होता क्या है, बच्चों के अधिकार दो तरीके से इस प्रकार हैं कि अगर एक व्यक्ति के रूप में उनको कानूनी अधिकार मिलते हैं, क्योंकि है तो वो इंडिया का सिटीज़न ना, तो एज अ सिटीज़न उसको कुछ अधिकार मिलेंगे, और दूसरा जो अधिकार होता है वो बचाव से होता है, उनके, उनके ऊपर अगर कुछ शोषण हो रहा है या उनको कोई हानि पहुंच रही है या कोई अपराध किया जा रहा है उन पे, तो उनका प्रोटेक्शन का जो अधिकार अलग से दिया जाता है। इसी तरीके से दो अधिकार हो जाते हैं उनके पास।
बच्चों के। अब यहाँ जो एक कैनेडियन ऑर्गेनाइजेशन है, कनाडा की ऑर्गेनाइजेशन है, उसने तीन कैटेगरी बताई है अधिकारों के, बच्चों के अधिकारों की। एक तो प्रोविज़न, एक प्रोटेक्शन, एक पार्टिसिपेशन। प्रोविज़न में क्या है? प्रोविज़न में है कि भाई अच्छा खाना मिलेगा, अच्छी लाइफ मिलेगी, अच्छी हेल्थ होगी, अच्छी स्कूल होंगे ना, तो ये अच्छा इन्वायरमेंट होगा, ये सारे प्रोविज़न में आ जाता है। प्रोटेक्शन किससे किया जाएगा? ऑब्वियसली जो हानि उनको पहुँच रही है, अब्यूज़ है, निगलेक्ट है, उपेक्षा की जाएगी, शोषण होगा, भेदभाव होगा, तो इनसे उनको प्रोटेक्शन किया जाएगा। पार्टिसिपेशन, बच्चों का जो पार्टिसिपेशन होगा समुदाय में, लाइब्रेरीज़ में, यूथ वॉइस एक्टिविटीज़, जो डिफरेंट एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें पार्टिसिपेशन, ये उनके अधिकार होते हैं। अब एक और बस ये लास्ट पॉइंट है, C R I N, child right information network, full form child right information network. इसने दो टाइप के राइट बताए हैं बच्चों के, एक तो है economic, social and cultural right, यानी कि आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक राइट, और दूसरा हो जाएगा environmental, cultural and development right, यानी पर्यावरण संबंधी राइट्स होते हैं या सांस्कृतिक या फिर विकास संबंधी राइट होते हैं, वो बताएं। इनके नाम याद रखिएगा। अब यहाँ पे एक्स्ट्रा पॉइंट मैंने बताया है, एक्स्ट्रा नहीं मतलब ये चीज़ था और ये चीज़ मैंने एक्स्ट्रा डाला है कि शिक्षा को समवर्ती सूची में, एजुकेशन को समवर्ती सूची में डाल दिया गया, ठीक है। समवर्ती सूची मतलब कंकरेंट लिस्ट में। अब कंकरेंट लिस्ट क्या होती है? देखिए तीन टाइप के हमारे संविधान में लिस्ट है, एक है सेंट्रल, एक है स्टेट, एक है कंकरेंट। तो सेंट्रल वाले पे सारे कानून सेंट्रल बनाएगा, स्टेट वाले पे स्टेट बनाएगा, लेकिन जो समवर्ती सूची में है यानी कि कंकरेंट लिस्ट में है उस पे दोनों, दोनों मिलकर के कानून बना सकते हैं। लेकिन अब यहाँ मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि अगर कोई ऐसा केस फंस जाता है कि सेंटर भी उसी टॉपिक पे कानून बना रहा है, स्टेट भी उसी टॉपिक पे बना रहा है, तो कौन सा प्रभावी होगा? सेंट्रल वाला प्रभावी माना जाता है, ठीक है, केंद्र वाला प्रभावी माना जाता है। तो ये कब डाला गया है इसको समवर्ती सूची में? पहले तो नहीं था, तो 42 अमेंडमेंट 1976 में ये बात, ये शिक्षा को समवर्ती सूची में डाल दिया गया। अब ये होता है आपका थर्ड यूनिट ख़त्म, और बस रिवाइज़ कर, रिवाइज़ करते रहिएगा इसे। अब आपने मान लीजिए हर एक हफ्ते में फिर से एक ब्लॉक ख़त्म कर लीजिए, इससे होगा क्या कि आपका रिवीजन अच्छे से हो जाएगा। और जो फैक्ट वाले क्वेश्चन है एक भी लाइन मिस मत करिएगा, क्योंकि मैं, मैं खुद ही अपने नोट्स को बहुत ही छोटा रखने की कोशिश कर रही हूँ, पॉइंट वाइज रखने की कोशिश कर रही हूँ। So thank you for watching my videos, और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है, तो अच्छा लगेगा मुझे कि उन तक ये वीडियो पहुँचेगी जिन्हें इसकी ज़रूरत है। Thank you.